क्या हल चाले दोस्तों लेके आ गए हूँ आपके लिए संडे ग्यान का एक और मज़िदार एपिसोड इस एपिसोड में हम बात करेंगे शाओमी के उस टीवी की जो 70 इंचिस का है रीसेंटली लॉंच हुआ है और प्राइस उसकी अनबिलेवेबल है मैं हूँ पुनीद बने रही है इस एपिसोड में मेरे साथ में उस टीवी के बारे में जानने के लिए शुरुवात करते हैं आज के एपिसोड की आप अफ दे वीग से तो इस अफते की अप है एनलाइट पिक्सल लूप और अगर आप मेरी जैसे मस्त मसगों पर गूमने जाते रहते हो जैसे कोई पहाड जड़ना बादल वगरा तो यह आप आपके लिए बहुत काम की है यह आप करती क्या है यह आपके still photographs जो होते है उनको अनिमीट कर देती अगर यह आपको download करने है तो इसका link है वो मैंने description में दिया हुआ है जल्दी से जाके इसे download करिए यूज करिए और पताइए मुझे कि आपको लगी कैसी comments के अंदर वीडियो अगर पसंद आयो तो इसे जल्दी से like कर देना हमारे चैनल को अगर अभी तक subscribe नहीं करा हुआ ह तो यार subscribe कर दो जल्दी से क्योंकि बहुत सारे episodes आपके लिए में लेकर आने वाला हूँ यह सब information के साथ में चलिए बढ़ते हैं अगले segment की तरफ जो की है game of the week यह game of the week जो है अगर आप shark के जैसे भूके रहने वाले लोग हो तो यह game आप लोगों के लिए है मजा कर रहा हूँ गेम का नाव है hungry shark world basically इस game में आप एक भूकी shark होते हैं और आपको खाना होता है आदमियों को और बड़ी-बड़ी मचलियों को basically जैसे जैसे आप इन आदमियों को और मचलियों को खाते जाते वैसे आप बड़े होते जाते हो और आपको reward के अंदर coins वग जगें है जो कि आप गेम के अंदर देख सकते हो जो गेम है वो है motion control तो basically अगर आपके हाथ में mobile है और आपको game को खिलना तो बटन वगरा प्रेस नहीं करने होंगे आपको अपने mobile को ऐसे-एसे move करना है इस game को खिलने के लिए इस game का download link भी मैंने description में दिया हुआ है download करिए इस game को और बनाईए अपने आने वाले हफ़ते को मज़ेदार अचलिए बढ़ते हैं अगले segment की दरव जो की है gadget of the week इस अफ़े जो gadget में आपके लिए लेकर आया हूँ वो है Xiaomi Zazia काफी बढ़िया gadget है अगर आप environmentalist है या आप अपने आपको परियावरन संरफशक मानते हैं तो नहीं भी मानते हैं तो भी पानी हम सब को बजाना चाहिए और ये gadget उन सब लोग को खरीदना जरूर चाहिए ये basically करता क्या है कि आपको इसे अपने नल के नीचे फिट करना होता है और उसके बाद में जिसके automatic sensors होते हैं वो ये detect करते कि आपको अपने हाथ नल के नीचे ला रहे हैं ताकि पानी automatically slow होना शुरू हो जाए आपको additional batteries add नहीं करनी होती है चार्जेबल डिवाइस होता है तो जब भी batteries में खतम हो जाए आप इसे चार्ज करिए और फिर से यूज करिए अगर आपको ये gadget खरीदना है तो ये आपको मिल जाएगा online लगबग इसकी कीमत है 1200 रुपे के आसपास इंडिया में अभी available नही God of War game का मैं नहीं कहलता हूँ मुझे दिव्यांग में ये जो वाल पेपर है वो रिकमेंड करा है कि मैं यूजर के साथ में शेयर करूं में काफी जादा पसंद आएगा इसमें आपको background देखने को मिल रहा है वह एक Game of Thrones का जो ये दोनों जो एक गेम है और जो शायद क्या है TV सीरीज है उसको enjoy करते हैं ये वाल पेपर उन लोगों को जरूर पसंद आएगा अगर आप भी हमें कोई वाल पेपर रिकमेंड करना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट्स के दर बता सकते हैं Instagram पे हमसे contact कर सकते हैं और आपका नाम में बताऊंगा यूजर को जो भी हमें पर डाउनलोड करना है तो आपको ये मिल जाएगा description के अंदर महां जाइए डाउनलोड करिए और चलिए अब बढ़ते हैं चटपटी खबरों की तरफ mobile tech industry से जो आई हैं इस हफते में हमारे पास में चलिए बात कर लिते हैं सबसे पहले Xiaomi के उस TV की जिसके बारे में यह तरही एट थाउजन रुपीज में 70 इंच का टीवी रेडमी तीवी जहां पर यह तीवी लॉंच हो है डेडमी सीरीज के अंडर लॉंच हो है इंडिया में अल्रडी शाओमी के मी आते रहते हैं उमीद करता हूं कि शाओमी इस तीवी को जल्द ही इंडिया में भी जाएगा नोट 8 प्रो जो है वह आपको मिलेगा 64 MP कैमरा के साथ में रियल मी रिसेंटली इंडिया के अंदर अनाउंस कर दिया है अभी तक मार्केट में अविलेबल नहीं है वह उसके अंदर 64 MP कैमरा आपको मिल जाएगा इसके अलावा एक और खबर आ रही है चाइना मार 5T launch इसमें Kirin 980 है जो उनका flagship processor है और जो cameras है वो है quad cameras अगर हम बात करें इंडिया के launches की तो ओपो ने launch करा है और mostly availability जो है वो भी उसी टाइम से शुरू हो जाएगी चली अब बढ़ जाते हैं अगली खबर की तरफ जो की है Fitbit की तरफ से Fitbit वर्सा 2 इंडिया में आ चुका है और इसकी प्राइस है 20,999 रुपह है फोड़ा सा प्राइसी साउंड हो रहा है बट वच देखने में काफी जादा beautiful है जो अगली खबर में आपके लिए लेके आया हूँ वो है Google की तरफ से Google Nest Hub इंडिया में आ चुका है अगले हफते तो आप दो को है अगले हफते तो यह ता हम बात करें आज की आखरी कबर की तो है Realme की तरफ से Realme Q-series launch होने वाली है चाइना में अगले हफते तो ये था हमारा संडे ग्यान का आज का एपिसोड और जाने से पहले शाउट आउट उन कुछ लोगों के लिए जिन्हों ने हमें काफी useful suggestions दिये उनके नाम है सिधार्त रॉय, बंधन प्रीट सिंग, दुर्गादास, सुभजित गोश और पुलेश कुमार थांक्यू गाइज आप अपने सुजाओ देते रहिए हम अपने कंटेंट को और भी बेतर बनाने की कोशिश करते रहेंगे आपके सुजाओं से हम सब मिल चुल के इस एपिसोड को इस सीरीज को और भी जादा बढ़िया कर देंगे आप लोगों के लिए आज के लिए बस इतना ही और अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल हमारा सब्सक्राइब नहीं किया है तो चल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए बेल आइकन दबा दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए मैं आप से मिलता हूँ अगले एपिसोड में कर दो